प्रिय विद्यार्थियों, नमस्कार। मैं professor Anuradha Gupta, associate professor in history, LBS government PG college Kotputli. आज के इस वीडियो लेक्चर में आप सभी का स्वागत है। विद्यार्थियों, आज हम m.a. फाइनल हिस्ट्री के paper first fifth main trends in history and culture in Rajasthan के अंतर्गत राजस्थान में धार्मिक विचारक विषय पर व्याख्यान प्रस्तुत करूं करूंगी मैं। विद्यार्थियों, इससे पहले के लेक्चर में हमने संत दादू दयाल जी का अध्ययन किया था। आज हम संत शिरोमणि मीरा का अध्ययन करेंगे। राजस्थान की धरती वीर, भक्ति और श्रृंगार की त्रिवेणी रही है। राजस्थान में जम्बोजी, दादू दयाल जैसे संतों के साथ साथ मीरा जैसी भक्ति भावना से ओतप्रोत महान संत का जन्म भी इसी धरती पर हुआ है। मीरा के बारे में यह कहा जाता है कि वो कृष्ण भक्ति से पूर्ण रूप से ओतप्रोत थी और उनका समस्त जीवन कृष्ण भक्ति में ही लीन रहा। मीरा की जन्मतिथि के बारे में विद्वानों में विवाद है। आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने मीरा का जन्म विक्रम संवत 1573 माना है, जबकि नरोत्तम दास स्वामी ने मीरा का जन्म विक्रम संवत 1555 ईस्वी माना है। विद्यार्थियों, अगर हम मीरा के बाल्यकाल का अध्ययन करें तो हमें पता चलता है कि मीरा मेड़ता के राठौड़ राव दूदा के पुत्र रतन सिंह की इकलौती पुत्री थी। मीरा का जन्म मेड़ता से लगभग 21 मील दूर कुड़की नामक गांव में हुआ था। अल्प आयु में ही माँ का साया उनके सिर से उठ गया। तब राव दूदा ने ही मेड़ता में उनका लालन पालन किया। राव दूदा कृष्ण भक्त थे तथा परिवार के अन्य सदस्य भी वैष्णव धर्म के अनुयायी थे। अतः मीरा को भक्तिमय वातावरण अपने घर में ही प्राप्त हुआ। राव दूदा ने मीरा के शिक्षा के लिए एक गुर्जर गौड़ विद्वान पंडित गजाधर को नियुक्त किया।
पंडित गजाधर भी पाठ पूजन के अलावा मीरा को भिन्न भिन्न कथा, पुराण, स्मृतियाँ आदि सुनाते थे। फलस्वरूप कुशाग्र बुद्धि वाली मीरा थोड़े ही दिनों में, थोड़े ही वर्षों में पूर्ण विदुषी हो गई। 1516 में मीरा का विवाह मेवाड़ के महाराणा सांगा के पुत्र, ज्येष्ठ पुत्र भोजराज के साथ कर दिया गया। किंतु दुर्भाग्य से सात वर्ष के बाद ही उनके पति की मृत्यु हो गई। पति की मृत्यु के बाद उनका मन इस संसार से उचट गया और उन्होंने अपना अधिकांश समय सत्संग, भजन कीर्तन और साधु संतों की संगति में व्यतीत करना शुरू कर दिया। यह बात उनकी, उनके परिवार वालों को पसंद नहीं आई। कुंवर रतन सिंह और विक्रमादित्य जो मेवाड़ के शासक बने, उन्होंने मीरा की साधु संगतों के साथ जो संगति थी उसका विरोध किया, उन्हें प्रताड़ना देनी शुरू कर दी। परिणाम स्वरूप मीरा मेड़ता छोड़कर पहले वृंदावन और उसके बाद द्वारिका चली गई। अगर हम मीरा की भक्ति भावना पर चर्चा करें तो मीरा के मन में कृष्ण के प्रति भक्ति भावना का बीजारोपण बाल्यकाल में ही हो गया था। विवाह के बाद वो बचपन से जो कृष्ण मूर्ति अपने साथ रखती थी, उसे वो चित्तौड़ भी ले गई थी। हमें पता चलता है जयमल वंश प्रकाश नामक ग्रंथ से में कहा गया है कि विवाह होने पर मीरा ने विद्या, अपने विद्या गुरु पंडित गजाधर को भी अपने साथ चित्तौड़ ही बुला लिया और वो वहीं पर दुर्ग के भीतर मुरलीधर जी का मंदिर बनवाकर पूजा का समस्त दायित्व पंडित गजाधर को सौंप दिया। मीरा के पदों का जब गहन अध्ययन किया जाता है तो पता चलता है कि मीरा की आध्यात्मिक यात्रा के तीन सोपान थे। पहला सोपान जब वो कृष्ण भक्ति के लिए, कृष्ण प्राप्ति के लिए लाया, लालायित रहती हैं और व्याकुल होकर कह उठती हैं, गा उठती हैं कि मैं विरहणी बैठी जागूं, जग सोवेरे आली।
तथा मिलन के लिए वह तड़प उठती हैं, कहती, वो गाती हैं, दरस बिन दुखण लागे नैन। जब उन्हें कृष्ण भक्ति प्राप्त हो जाती है तो दूसरे सोपान में वो कहती हैं कि पायो जी मैंने राम रतन धन पायो। मीरा की ये उद्गार उनकी प्रसन्नता और अपने प्रभु की भक्ति को प्राप्त करने के सूचक हैं। तीसरे और अंतिम सोपान में जब उन्हें आत्मबोध हो जाता है तो उन, वो कहती हैं कि असुवन जल सींच सींच प्रेम बेल बोई, अब तो बेल बेल फैल गई, आनंद फल हुई। यानी कृष्ण भक्ति का बोध हो जाने पर उन्हें आत्मिक आनंद और सच्चा आनंद प्राप्त होता है और वो अपने प्रियतम से मिलकर एकाकार हो जाती हैं। मीरा ईश्वर के प्रति जो उनका प्रेम रूप है वो इस प्रकार का है जिसके अंतर्गत ईश्वर भक्ति के पश्चात ना उन्हें कोई दुख रहता है, ना शोक रहता है और ना ही द्वेष रहता है। वो एक ऐसा आनंद था जिसको प्राप्त कर मनुष्य उन्मुक्त हो उन्मत्त हो जाता है और उसे सांसारिक सुखों से, सांसारिक बंधनों से वो पूर्ण मुक्त होकर वो पूर्ण रूप से ब्रह्म स्वरूप को प्राप्त कर लेता है। मीरा के समय समन्वयवादी जो प्रवृत्ति थी वो चल रही थी। इस समय हिंदू और मुस्लिम संस्कृति का समन्वय हो रहा था। यही कारण है कि मीरा उस समय जो परंपरागत आचार विचार, रूढ़ियाँ, जाति भेद आदि थे, उन सबसे वो ऊपर थी। वो वर्ग भेद से भी ऊपर थी। वो व्यक्तिगत स्वतंत्रता, समानता और नारी के समान अधिकारी आदि मूल्यों में विश्वास करती थी। मीरा ने उस समय के प्रचलित जो सामंतवादी व्यवस्था थी उसका विद्रोह किया, उसका विरोध किया और जन संस्कृति की उत्कर्ष मूलक चेतना का उन्होंने प्रसार किया। मीरा का एक दोहा इसी बात का सूचक है, जब वो कहती हैं कि चोरी करूँ ना मार्गी, नहीं मैं करूँ अकाज, पुण्य के मार्ग चालता एक मारो संसार। इस पद में एक मारो संसार का अर्थ है कि वो ये कहती हैं कि अनीति व्यवस्था के विरुद्ध व्यक्ति स्वतंत्रता का जो महत्व है वो अत्यधिक ज़्यादा है। मीरा की काव्य चेतना सामंती परिवेश में पलकर भी लोक धरातल पर विकसित हुई। राजकुल में जन्म लेकर राजकुल की वधु होकर भी मीरा का जीवन अंतःपुर के प्रकोष्ठ में ही आबद्ध नहीं रहा, बल्कि अपने व्यापक प्रेमानुभूति एवं भक्ति भावना के कारण उनका व्यक्तित्व अविनाशी लोक के साथ एक रूप हो गया। सोलहवीं शताब्दी में भक्ति की जिस सरिता का उद्गम मीरा ने किया था, आज भी वह उसी प्रभा से प्रवाहित हो रही है। धन्यवाद।